राजस्थान में प्रधानमंत्री मोदी की रैली से ठीक एक दिन पहले भाजपा की एक और कद्दावर नेता वसुंधरा राजे ने एक ऐसा दांव चल दिया कि साहेब के चारों खाने चित कर दिए। एक ऐसा दांव जिसने भाजपा आलाकमान को भारी टेंशन में डाल दिया। जी हां दोस्तों, वसुंधरा राजे के एक बयान से पूरी भारतीय जनता पार्टी में इतनी खलबली मच गई कि एक ही झटके में पूरे साढ़े चार साल बाद प्रधानमंत्री मोदी भागे भागे जयपुर पहुंच गए। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने एक बार फिर से दो टूक कह दिया है कि वो राजस्थान छोड़कर कहीं नहीं जाएंगी। दोस्तों, वसुंधरा राजे के इस बयान के बाद बीजेपी का सियासत में हलचल तेज हो गई और इस हलचल ने एक बार फिर राजस्थान का सियासी पारा बढ़ा दिया है। इतना कि खुद प्रधानमंत्री मोदी को जयपुर आना पड़ा वसुंधरा राजे को मनाने के लिए। जी हां दोस्तों, दरअसल लंबे समय से राजस्थान की सियासत में वसुंधरा राजे और भाजपा हाईकमान के बीच खींचतान की खबरें सामने आ रही है। लगातार ये खबरें बढ़ रही है। इसी के चलते सियासत में चर्चा है कि इस बार भाजपा हाईकमान वसुंधरा को दिल्ली ले जाने की तैयारी में है। इसी बीच भाजपा ने वसुंधरा राजे को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाकर ये संदेश देने की कोशिश भी की, लेकिन वसुंधरा राजे दिल्ली जाने के लिए कतई तैयार नहीं है। वो राजस्थान की राजनीति में ही बनी रहना चाहती है, जिसके बाद उन्होंने बयान दिया, शक्ति प्रदर्शन किया। देखिए, वसुंधरा राजे का ये शक्ति प्रदर्शन कहीं ना कहीं इस बात का सबूत है कि पार्टी और वसुंधरा राजे के बीच आंतरिक कलह चल रही। इसी के साथ वसुंधरा राजे का भी यही कहना है कि पार्टी के पार्टी में उनको नजरअंदाज किया जा रहा है, जिसको लेकर वसुंधरा राजे ने बयान जारी किया कि वो राजस्थान में नहीं, इससे बाहर जाने वाली। दोस्तों, अब आप ये समझिए कि भाजपा की हालत क्या हो गई। राजस्थान दौरे से पहले प्रधानमंत्री मोदी मध्य प्रदेश दौरे पर थे, जहां उनके दौरे से पहले भाजपा के कद्दावर नेता और सांसद उमा भारती ने साहेब को आईना दिखाने का काम किया। उसके बाद वसुंधरा राजस्थान से वसुंधरा राजे की जो नाराजगी भाजपाइयों के लिए खतरे की घंटी साबित होने लगी। दोस्तों, राजनीति में इन दो महिला भाजपा नेताओं की क्या अहमियत है वो मैं आपको आगे समझाऊंगी, लेकिन उससे पहले वसुंधरा राजे के रुख पर जरा थोड़ा गौर करते हैं और समझते हैं कि आखिर किस तरह की राजनीति ये चल रही है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम गौर करते हैं आज तक की इस खबर पर, जहां पर बताया गया है कि राजस्थान इलेक्शन दो हज़ार तेईस बीजेपी की लिस्ट से गायब वसुंधरा राजे का नाम, क्या चुनावी पारी खत्म। यानी कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी लिस्ट से वसुंधरा राजे का नाम गायब किया, उसके बाद से कहना कि नाराजगी की जो एक शुरुआत हुई थी वो इसी तरह से हुई थी। इसके बाद आज तक ने एक और खबर लिखी जहां पे बताया है, न चुनाव प्रबंधन कमेटी में न संकल्प पत्र कमेटी में बीजेपी की टीम में वसुंधरा राजे को जगह नहीं मिलने पर अटकलें तेज। यानी कि जो प्रबंधन कमेटी थी, जो यात्राएं निकाली जा रही थी उस पर और चुनाव समिति की जो एक समिति बनी थी उसको लेकर भी भारतीय जनता पार्टी ने कहीं पे भी वसुंधरा राजे को जगह नहीं दी। इसको लेकर वसुंधरा राजे में नाराजगी थी और वो इस चीज को समझ रही थी कि कहीं ना कहीं भाजपा उनको दरकिनार करने की कोशिश में लगी, जिसके बाद कहीं ना कहीं वसुंधरा राजे ने भी अपनी दूरी बढ़ानी शुरू कर दी भाजपा से। तो मैं आपको बताऊंगी आगे। परिवर्तन यात्रा से गायब वसुंधरा राजे को लेकर राजस्थान में सस्पेंस, पार्टी ने दूर किया या खुद बनाई दूरी। दोस्तों, जितनी भी राजस्थान में परिवर्तन यात्राएं देखी गई, जन आक्रोश यात्राएं देखी गई, जो भी संबोधन किए गए, अशोक गहलोत के खिलाफ जो भी यात्राएं की गई, उसमें हर एक सिरे से नदारद रही वसुंधरा राजे, मतलब कहीं पर भी वो नजर नहीं आई। बल्कि जहां जो कि भाजपा का गढ़ कहा जाता है कोटा, वहां पर भी वो यात्रा समापन हुआ, उस, उसके अलग अलग चार क्षेत्रों में यात्राएं की गई, लेकिन उसमें भी वसुंधरा राजे कहीं भी नजर नहीं आई। जिसके बाद सवाल और ज्यादा बढ़ गए कि आखिरकार वसुंधरा राजे जो कि एक कद्दावर नेता है, दो बार की राजस्थान की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं और हर एक क्षेत्र में, हर एक जाति में उनकी एक अच्छी पकड़ भी मानी जाती है, तो इसको लेकर अब सवाल तेज हो गए कि आखिरकार क्या वजह है कि भाजपा की हर एक यात्रा से, संकल्प यात्रा से, संबोधन से, कमेटी से, लिस्ट से उनका नाम बाहर रखा गया और वो कहीं भी नजर नहीं आए। तो दोस्तों, अब जो तस्वीर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, वो तस्वीर जो आई उसके बाद भारतीय जनता पार्टी में पूरी तरह से खलबली मच गई और भारतीय जनता पार्टी ये मजबूर हो गई कि खुद प्रधानमंत्री मोदी को साढ़े चार साल बाद राजस्थान जाना पड़ा और अब उनको समझ में आ गया है कि कहीं कुछ और बड़ा खेल ना हो जाए। जिस तरह से हमने देखा मध्य प्रदेश में उमा भारती जो कि एक बड़ी शख्सियत मानी जाती है दोस्तों, एक बड़ा चेहरा मानी जाती है, जिसने कांग्रेस को सफाया किया, कांग्रेस का सुपड़ा साफ किया था मध्य प्रदेश से, और उसके बाद मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार बनी और पूरे अठारह से बीस साल से सरकार बनी हुई है, जिसको लेकर कहीं ना कहीं उमा भारती का बहुत बड़ा हाथ इसमें माना जाता है, कद्दावर चेहरा रही है उमा भारती। तो जैसे मध्य प्रदेश में उमा भारती का एक एक अलग से अस्तित्व दिखाई देता है, उस तरह से राजस्थान में भी वसुंधरा राजे की एक अलग अहमियत दिखाई पड़ती है, जिसमें बताया जाता है कि वसुंधरा राजे एक ऐसी इकलौती महिला जो नेता है जिनकी पकड़ राजस्थान में बहुत ज्यादा है, हर एक क्षेत्र पर, हर एक जाति पर जो उनको सपोर्ट मिला हुआ है, महिलाओं का सपोर्ट, बुजुर्गों का सपोर्ट और एक अलग चेहरा भाजपा में दिखाई पड़ता है जो कि राजस्थान की सियासत के लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है। अब जब अशोक गहलोत जो कि मुख्यमंत्री है राजस्थान के, उनके साथ में उनकी तस्वीर सामने आई, तो तस्वीर आने के बाद में हर एक जो थी, हर एक चेहरे पर भाजपा के खलबली मच गई, हर एक चेहरा ये सोचने पर मजबूर हो गया कि आखिरकार किस तरीके से राजस्थान की सियासत नया मोड़ लेने जा रही है, क्योंकि हमेशा हमने देखा है कि राजस्थान की सियासत जो है एक अलग से दिखाई पड़ती है। राजस्थान में जिस तरह से अटकलें तेज हुई पिछले कुछ सालों से, राजस्थान की सियासत में किस तरह से फेरबदल हुआ और किस तरह से वहां पर तख्ता पलट हुआ और उसके बाद कैसे कैसे सरकार बनी वो हमने देखा। और इसके साथ ही कांग्रेस में भी आंतरिक कलह कहीं ना कहीं देखने को मिलती रहती है और अब भाजपा में जो ये एक अलग से चेहरे को लेकर कलह देखी गई, इसकी जो दूरी देखी गई वसुंधरा राजे की, उनको लेकर भाजपा जो है पूरी तरह से सख्ते में पड़ गई कि कहीं दो हज़ार चौबीस के जो पांच राज्यों में चुनाव होने हैं उनको कहीं ना कहीं सत्ता का एक बड़ा एक जरिया माना जाता है, जरिया माध्यम माना जाता है कि दो हज़ार चौबीस से पहले इन पांच राज्यों में चुनाव बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। और इन पांच राज्यों में से तेलंगाना, मिजोरम, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन पांचों राज्यों में जो भाजपा की स्थिति है वो बेहद खतरनाक दिखाई दे रही है। लेकिन मध्य प्रदेश बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है भाजपा के लिए, क्योंकि पिछले बीस सालों से वहां सरकार भाजपा की है। राजस्थान बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि राजस्थान में एक बड़ा चेहरा है वसुंधरा राजे, और वसुंधरा राजे की नाराजगी बहुत कुछ अपने आप में दिखाती है, जो कि कई सारे पहलू हैं। दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि जब पच्चीस तारीख को पच्चीस सितंबर यानी कि कल प्रधानमंत्री मोदी जयपुर दौरे पर पहुंचे, रैली करने पहुंचे, तो उस रैली में खुद वसुंधरा राजे भी नजर आए। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि जो पुरानी जितनी भी यात्राएं की गई, जनसंकल्प यात्राएं हुई, परिवर्तन यात्राएं हुई, उन सब से नदारद रही जहां पर अशोक गहलोत के खिलाफ यात्राएं थी। अब प्रधानमंत्री मोदी के साथ वो नजर आई, लेकिन अब बड़ा सवाल ये उठ रहा है दोस्तों कि वसुंधरा राजे को भाषण देने के लिए क्यों नहीं स्टेज पर भेजा गया। तो इसको हिंदुस्तान ने बताने की कोशिश की, समझाने की कोशिश की, तो वो आप देखिए खबर को। पीएम मोदी की सभा में वसुंधरा राजे का भाषण क्यों नहीं हुआ, इन पॉइंट्स में समझिए। यानी कि हिंदुस्तान ने पूरी तरह से समझाने की कोशिश की है, तो आप समझिए, उसके बाद हम बात करेंगे। राजस्थान के जयपुर में आयोजित जनसभा में पूर्व सीएम वसुंधरा राजे का भाषण नहीं होना प्रदेश की सियासत में चर्चा का विषय बना हुआ है। सियासी जानकार इसे अलग अलग सियासी मायने निकाल रहे हैं। राजनीतिक विश्लेषक इसे बीजेपी की गुटबाजी से जोड़कर देख रहे हैं। दरअसल सीएम फेस नहीं बनाए जाने से वसुंधरा राजे नाराज बताई जा रही है। राजे समर्थक खुलकर विरोध जता रहे हैं। चर्चा है कि पीएम मोदी गुटबाजी से नाराज हैं। पीएम मोदी ने अपने भाषण में भी इसके संकेत दिए हैं। पीएम मोदी ने सीएम फेस को लेकर साफ कर दिया है कि हमारी पहचान और शान सिर्फ कमल का फूल है। मोदी का इशारा वसुंधरा राजे की तरफ माना जा रहा है। मोदी के सभा स्थल से आने से पहले ही नेता राजेंद्र सिंह राठौड़, सतीश पुनिया, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन मेघवाल, कैलाश चौधरी, किरोड़ लाल मीना और दिया कुमारी सहित कई दिग्गज नेताओं के भाषण कराए गए। लेकिन तब वहां पूर्व सीएम वसुंधरा राजे मौजूद नहीं थी। जब पीएम मोदी मंच पर पहुंचे तब वसुंधरा राजे दिखाई दी, लेकिन पीएम मोदी के आने के बाद केवल बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ही मंच पर आकर भाषण देते हुए दिखाई दिए। ऐसे में राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि बीजेपी वसुंधरा राजे को साइडलाइन क्यों कर रही है। यानी कि दोस्तों, पहले जो और भी मंत्री हैं, महिला जो मंत्री रह चुकी है भाजपा के शासनकाल में, उनका भी भाषण कराया गया, लेकिन जब नजर आती है वसुंधरा राजे तो भारतीय जनता पार्टी के आला कमान प्रधानमंत्री मोदी उनको नजरअंदाज करते हुए दिखाई देते हैं। और आगे क्या है वो भी आप समझिए।
एक चेहरे की मजबूती नहीं बल्कि सबको तवज्जो का मैसेज दिया है। यही वजह है कि मंच प्रमुख तौर पर किसी एक नेता को भाषण देने की पूरी तवज्जो नहीं मिली। वसुंधरा राजे के बाद राजस्थान की मजबूत किसके कंधे पर होगी? ऐसे में कतार में खड़े दूसरे श्रेणी के नेता गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन मेघवाल, राजेंद्र सिंह राठौड़, दिया कुमारी, नीतीश सतीश पुनिया और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया का नाम भी शामिल हो गया है। सियासी जानकारों का कहना है कि चुनावी साल में दिया कुमारी की बढ़ती भूमिका पार्टी में उनके बढ़ते कद की तरफ इशारा कर रही है। दोस्तों अब समझिए आप कि ये तमाम जो बड़े चेहरे हैं, बड़े जो एक नाम आपको बताया जिसमें गजेंद्र सिंह शेखावत, सतीश पुनिया और अर्जुन मेघवाल जैसे नाम शामिल हैं। इसी के साथ में दिया की भी जो एक अलग से बढ़ता हुआ कद दिखाई दे रहा है वो अलग से भाजपा में दिख रहा है। इसी को लेकर अब सवाल ये भी उठने लगे हैं एक बार फिर से कि जिस तरह से आला कमान खुद प्रधानमंत्री मोदी जो है वसुंधरा राजे को मनाने के लिए जयपुर पहुंच जाते हैं, लेकिन उसके बाद मंच पर उनको आने नहीं दिया गया, उनके भाषण को तवज्जो नहीं दी गई, उनकी बातों को तवज्जो नहीं दी गई। तो कई सारे सियासी मायने जो है निकलकर सामने आ चुके हैं, कई सारी बातें निकलकर सामने आई हैं जो दिखा रही है कि भारतीय जनता पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है और दो हज़ार चौबीस के रण के लिए जो राजस्थान में एक सियासत का नया पारी जो शुरू की जा रही है उसको समझना बेहद जरूरी है। और ये देखना दिलचस्प होगा कि वसुंधरा राजे की नाराजगी, वसुंधरा राजे की खटास किस हद तक जाएगी और क्या नया मोड़ लेगी राजस्थान की सियासत। तो पूरे मुद्दे पर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ the Kantap पर।